Hello Dosto, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को दो ऐसी कंपनी के बारे में अपडेट देने चाह रहा हूं जिसको सरकार यहां पर पूरी तरीके से बंद कर रही है, जिसमें से एक कंपनी स्टॉक मार्केट में भी लिस्ट है। अब वो ऐसी कौन सी कंपनी है, ठीक है, वो कंपनी के बारे में क्या आपने उसमें शेयर खरीद के रखे हैं या ख़रीदने की सोच रहे थे, ठीक है। अब देखिए ऑब्वियसली बात है दोस्तों, बहुत सारे इन्वेस्टर है ना, बहुत टेढ़े होते हैं, ठीक है। टेढ़े किस प्रकार से होते हैं कि नहीं हम तो बायबैक में हिस्सा लेंगे, ठीक है, डीलिस्टिंग में पार्टिसिपेट करेंगे, मतलब ऐसे इन्वेस्टमेंट करते हैं और वहाँ पर फंस जाते हैं और उनका फंड अटक जाता है। जैसे डीलिस्टिंग हुआ था अभी किसका, वेदांता का हो रहा था। वेदांता का करीबन नब्बे परसेंट तक शेयर अलॉट करना था डीलिस्टिंग के लिए। तो वहाँ पर ट्रेडर्स ने क्या सोचा, अच्छा डिस्काउंट मिल रहा है तो चलो अपन ले लेते हैं, शेयर का प्राइस चल रहा है एक सौ तीस एक सौ पैंतीस रुपये। वहाँ पर बाय किया, आज गिर के कहाँ आ गया, नब्बे रुपये। अब बायबैक में भी यही प्रोसेस है, लग गया एप्लीकेशन तो अपना, नहीं तो सपना ही सपना रह जाएगा। तो ये सभी चीज़ें अपन सोच के चलते हैं। अब चलिए, ये कंपनियां बंद हो रही है, ठीक है, कंपनियां बंद हो रही है तो क्या होगा दोस्तों, डीलिस्टिंग ऑब्वियसली बात है, डीलिस्टिंग होगी। डीलिस्टिंग के बाद उनके कर्मचारियों का क्या होगा, ठीक है, ये सभी चीज़ पे अपन आज फोकस करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक बार मैं फिर से बोलना चाहूँगा, Profit guru चैनल पे अगर आप फर्स्ट टाइम आए हो तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करके जाइएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों टेलीग्राम का लिंक दिया हुआ है, जाके फटाफट से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहाँ पर डेली बेसिस पे इंट्राडे के टिप्स प्रोवाइड की जाती है। तो देखिए दोस्तों, कंपनी के डायरेक्टली ऊपर लेके आ गया हूँ मैं, ठीक है। कंपनी का नाम है स्कूटर इंडिया लिमिटेड। अब ये नहीं है कि दोस्तों आपने कंपनी का नाम देख लिया और आपने यहाँ पर वीडियो को पोस्ट कर दिया कि हाँ चलो हो रही है, अपने को क्या मतलब, अपन इन्वेस्टमेंट में नहीं करने वाले थे, ना ही अपना कोई इन्वेस्टमेंट पहले से करा हुआ है। दोस्तों ये फ्यूचर में बड़ी से बड़ी कंपनी के साथ हो सकता है, चाहे वो टीसीएस हो चाहे वो रिलायंस हो। आपने उसमें पैसा लगा के रखा है, मैंने भी लगा के रखा है। तो यहाँ पर क्या चीज़ें अपने को करना पड़ेगी। अब मान लो कि निकलने लगा, जैसे ये न्यूज़ आती है कि कंपनी बंद हो रही है पूरी तरीके से, ठीक है, तो कहाँ किस हालत में पैसा निकाले। अब देखिए सर्किट लग रहा है तो सर्किट में सेलिंग पोजीशन तो बनेगी नहीं, ना ही बाइंग पोजीशन बनेगी, ठीक है। स्टॉक मात्र दोस्तों बीएसई पे आपको मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हो बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज की आईडी नंबर भी दी हुई है five zero five one four one, ठीक है। पाँच दिन का डाटा बताता हूँ, पाँच दिन में स्टॉक गिर रहा है। एक महीने का डाटा बताता हूँ, एक महीने पहले से गिर रहा है। छः महीने में आपको ओवरऑल स्टॉक का प्राइस भी शानदार देखने को मिलेगा। पाँच साल की मैं बात करूँ, पाँच साल में गिर रहा है, लेकिन अभी तक का अगर चार्ट पैटर्न देखोगे दोस्तों तो अभी तक का चार्ट पैटर्न आपको ग्रीन दिखेगा। तो क्या होगा दोस्तों, बहुत सारे ट्रेडर सोचेंगे खरीद लेते हैं, न्यूज़ नहीं पता, बहुत सारे ट्रेडर्स ये सोचेंगे चलो ठीक है डीलिस्टिंग भी होगा, डीलिस्टिंग में पार्टिसिपेट कर लेते हैं। तो दोस्तों आप लोगों को ऐसा कुछ भी नहीं करना है। मान लो इन फ्यूचर में आप लोगों के साथ भी ऐसा होता है, कभी ये न्यूज़ भी आती है, स्टॉक का प्राइस चलो गिर रहा है, ठीक है, देखिए स्टॉक का प्राइस हाई लेवल से गिरना चालू हुआ है, तो यहाँ पर आपके पास एक ही चीज़ है, किसी ने अगर हाई लेवल पे खरीद के रखा है ना दोस्तों, तो क्या करना है, वहाँ पे लॉस बुक हो रहा है ना तो कर लीजिए, कर लीजिए। कंपनी बाद में अगर अच्छी हो जाती है, चलो प्रोसेस नहीं हो पाती है, कंपनी बंद नहीं होती है, तो वहाँ से फिर वो स्टॉक रॉकेट बनेगा और आप लोगों को प्रॉफिट दे के जाएगा। चलो अब लॉस हो रहा है तो मान लो कि आपने इस अगर कंपनी में, किसी कंपनी में मान लो कि आपने हंड्रेड परसेंट फंड लगाया, हंड्रेड परसेंट मतलब अगर मैं मानूँ एक लाख पूरा लगाया, तो स्टॉक सडनली न्यूज़ आई, आपको न्यूज़ पता चली, क्योंकि आप तो हर स्टॉक के न्यूज़ जानते हैं क्योंकि आपने पोर्टफोलियो में मैनेज करके रखा है। अब मानो सडनली न्यूज़ आई, उस दिन स्टॉक ज़्यादा से ज़्यादा कितना गिर सकता है, अगर उसका सर्किट प्रोसेस होगा पाँच परसेंट, दस परसेंट या ज़्यादा से ज़्यादा बीस परसेंट, तो आप फटाक से स्टॉक को उसी दिन सेल करिए। उसी दिन सेल करने पे आपको क्या फ़ायदा होगा दोस्तों, उसी दिन सेल करोगे तो मान लीजिए कि बीस परसेंट का सर्किट लगाए हैं तो एक लाख में से कितना फंड जा रहा है, बीस हज़ार, ज़्यादा से ज़्यादा मान लो फिफ्टी परसेंट चलेगा, कितना, फिफ्टी परसेंट। लेकिन दोस्तों आप लोगों का वहाँ पर एटी परसेंट या नाइन्टी परसेंट तो नहीं गया ना, ठीक है। अभी भी आपके पास क्या बचा है, फिफ्टी परसेंट बचा है, मतलब पचास हज़ार बचा है। अच्छी कंपनी ढूंढो, वहाँ पर डाल दो, वहाँ पर नहीं होगा तो किस्मत अगर बाय लकली चल गई तो वहाँ पर आप लोगों को रिकवरी मिल जाएगी। तो इस पचास हज़ार का लॉस का अफसोस नहीं होगा, लेकिन वहाँ सत्तर अस्सी नब्बे हज़ार अगर वेट करने में लॉस कर दिया तो दोस्तों फिर आपका ये पैसा कभी भी नहीं आएगा, क्योंकि बना ही नहीं पाओगे ना। वहाँ बचेगा कितना, दस हज़ार बचेगा, डीलिस्टिंग प्रोसेस में कितना मिलेगा, दस बीस हज़ार मिलेगा, लेकिन यहाँ तो पचास हज़ार का सवाल है ना। तो ये सभी चीज़ को आपको फ्यूचर में अप्लाई कर सकते हो, ये चीज़ें अगर आप लोगों के साथ होती है तो, ठीक है। चलिए आगे और भी चीज़ें जानते हैं इन कंपनियों की। अब देखिए दोस्तों, कंपनी परफॉर्मेंस अच्छा करती है, नहीं भी करती तो क्या होता है दोस्तों, जिसका, जिसके हाथ में कंट्रोल रहता है उसके ऊपर सब चीज़ जाती है। अब यहाँ पर कंट्रोल किसके हाथ में, गवर्नमेंट के हाथ में। गवर्नमेंट का स्टेक काफ़ी ज़्यादा है इसमें। अब कंपनी ने बहुत कोशिश की इस कंपनी को सेल करने की, ठीक है, बड़े से बड़े इन्वेस्टर से बात करी, लेकिन सब ने यहाँ पर मना की, मना किया, क्योंकि दोस्तों मेन मुद्दा था इसके जो स्टेक होल्डर है वो है गवर्नमेंट, अपने देश की गवर्नमेंट। अब गवर्नमेंट का अगर मान लो स्टेक सबसे ज़्यादा है, गवर्नमेंट इसको चला रही है, तो गवर्नमेंट क्या दोस्तों, गवर्नमेंट कंपनी तो आप लोगों को पता है ज़्यादा से ज़्यादा लॉस भरी रहती है। जैसे अभी भी आपने देखा होगा B P C L, J B P, B, sorry, B P C L के बाद अगर मैं बात करता हूँ तो एयरलाइन कंपनी, बहुत सारी चीज़ें आप लोगों को वहाँ पर देखने को मिलेगी। तो ये सभी चीज़ें आप लोगों को आगे इन फ्यूचर सोच के चलना है कि अगर बाय लकली हमारे साथ अगर ऐसा होता है तो हम क्या करें, ठीक है।
अब आप लोगों के मन में यही होगा दोस्तों, देखिए आप भी जॉब करते हैं किसी ना किसी कंपनी में, ठीक है, आप भी किसी कंपनी के एम्प्लॉय हैं, आपको प्रोसेस मालूम है, ये मुझे नहीं पता, अगर पता हो तो ठीक है कि किस कोई कंपनी अगर बंद होती है तो उसका पैसा कहाँ जाता है, उन एम्प्लॉय का क्या होता है। तो दोस्तों वही है कि कंपनी बंद करने के बाद जो भी अगर मान ली अगर बिकती भी है, छोटी मोटी भाव में भी बिकती है, मतलब इतनी मतलब इसमें जितने भी एम्प्लॉय हैं तो ये कंपनी बिक जाएगी। बिकने के बाद क्या रहेगी दोस्तों कि यहाँ पर कंपनी का नामो निशान मिट गया, मतलब कंपनी का कारखाना डब्बा बिका, तो वो डब्बा बिकने के बाद जो भी पैसा आएगा वो बी आर एस के हिसाब से यहाँ पर सभी एम्प्लॉय को बांट दिया जाएगा, ठीक है। मतलब किसी का पीएफ भी रहेगा, किसी का मतलब ये हिस्सा भी रहेगा, सभी चीज़ें मिला के आप लोगों को पता होगा कि वो किस प्रकार से रहता है। तो ये एम्प्लॉय को यहाँ पर बांट दिया जाएगा, मतलब एम्प्लॉय को पूरी तरीके से लॉस नहीं होगा, लेकिन उसकी एक परमानेंट जॉब चले जाएगी, ठीक है। अब देखिए दोस्तों मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर लेके आया हूँ, यहाँ पर शेयर होल्डर पैटर्न आप लोगों को दिखा रहा हूँ इसका, ठीक है। शेयर होल्डर पैटर्न मतलब प्रमोटर्स ही इसके, गवर्नमेंट ही प्रमोटर है इसकी कंपनी की, ठीक है। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो आप लोगों को देखने को मिलेगा एक जैसी होल्डिंग, मतलब इतनी बड़ी होल्डिंग प्रमोटर्स ने लेके रखी करीबन तिरानवे दशमलव सत्तासी परसेंट की, मतलब पूरा ही कंट्रोल प्रमोटर्स का जो है वो कंपनी के ऊपर चलता है। प्रमोटर्स आप लोगों को पता है कि कंपनी के मतलब अपने देश की गवर्नमेंट है, ठीक है। वहीं अगर मैं बात करता हूँ प्लेज की, तो मतलब एक भी शेयर ऐसा नहीं जो गिरवी रखा हुआ है, ठीक है। फॉरेन इन्वेस्टर ने इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट नहीं करके रखा है, डीआईआई ने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करके रखा है करीबन चार दस, चार बारह, इस हिसाब से। अगर मैं फाइनेंशियल कंपनी की अगर मैं बात करता हूँ, कुछ फाइनेंशियल इंश्योरेंस कंपनियाँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हो करीबन जीरो पॉइंट थ्री परसेंट का यहाँ पर करीबन जीरो जीरो पॉइंट थ्री परसेंट का यहाँ पर आप लोगों को इन्वेस्टमेंट करते हुए देखने को मिलेंगे। वहीं डीआईएस की अगर मैं बात करते हैं तो आप देख सकते हो, वहीं अदर डीआईएस की अगर बात करते हैं तो उन्होंने भी इसमें इन्वेस्टमेंट करके रखा है। मतलब ये सभी इनको बेचना पड़ेगा या कुछ गवर्नमेंट इनकी सबकी हेल्प करेगी दोस्तों, क्योंकि ये सभी चीज़ें काफ़ी मैटर करती है इस मामले में कि गवर्नमेंट डायरेक्टली कंपनी को बंद कर रही है तो उनका क्या होगा। चलो प्रमोटर्स के पास जिसने जितने स्टेक है उसका तो नहीं, लेकिन ये डीआईआई की अगर मैं बात करता हूँ, ये फॉरेन इन्वेस्ट बहुत सॉरी ये फाइनेंशियल इन्वेस्टमेंट की अगर मैं बात करता हूँ, ये सभी चीज़ें को यहाँ पर काफ़ी अच्छी तरीके से मैनेज करना पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख सकते हो सेकंड कंपनी का नाम है दोस्तों Bharat pump. Bharat pump company भी यहाँ पर एक डीलिस्ट मतलब अपनी बंद होने वाली है, नाम भी भारत पंप है, मतलब अपने देश के ऊपर ही कंपनी का नाम है। तो मतलब ये दोनों कंपनी ही दोस्तों ऑलमोस्ट बंद होने वाली है। कंट्रोलिंग स्टेक की अगर मैं बात करता हूँ दोस्तों तो गवर्नमेंट के हाथ में इनका कंट्रोलिंग स्टेक करीबन नाइन्टी परसेंट से ऊपर का दोनों कंपनियाँ में है, ठीक है। तो ये दोनों कंपनियाँ आराम से बंद होगी दोस्तों। न्यूज़ पहले भी आई थी, ठीक है। मतलब ये अट्ठाईस जून के पहले भी मतलब ये न्यूज़ मार्केट में पब्लिक हो चुकी थी, ठीक है। जिसके बाद से प्रोसेसिंग चालू हुई, तो प्रोसेसिंग चालू होते करते आप लोगों को पता है कि किस प्रकार से मोमेंटम बनता है। मोमेंटम बनने के बाद आ ये न्यूज़ कल और आज डबल से आई है, तो ये अपने को देखने को मिल रही है। आप दोनों कंपनी के बारे में और अच्छी तरीके से जानकारी ले सकते हैं, देन यहाँ पर कमेंट में भी अपनी राय बता सकते हैं, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अब मैं यहाँ पर वीडियो को क्लोज़ करता हूँ। दोनों ही कंपनी के बारे में आप लोगों को अपडेट दे चुका हूँ मैं। कुछ भी दिक्कत आती है आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करिए, देन यहाँ पर कमेंट करिए, कमेंट का प्रॉपर रिस्पॉन्स दिया जाएगा। Thank you दोस्तों।